हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Hope you all are absolutely fine and welcome to the info store house. और आज की जो इन्फो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है matar mushroom की बहुत ही टेस्टी सब्जी। और ये सब्ज़ी बनाने के लिए मैं मशरूम को सबसे पहले साफ़ करके उसे करूँगी फ्राई, और उसी के लिए मैं कर रही हूँ यहाँ पे तेल गर्म। और जब तक तेल गर्म होता है तब तक हम मशरूम को दो पीसेस में काट लेंगे, क्योंकि जैसे मैंने बताया था जब मैं kitchen में काम करती हूँ तो एक काम नहीं कई सारे काम सोचती हूँ उसे दौरान साथ-साथ कर लूँ। तो आज भी मैं मशरूम की सब्ज़ी बनाने के साथ-साथ कई सारे काम करूँगी। तो अभी फ़िलहाल मश, ये मशरूम को हमने दो पीसेस में काट लिया है और इसी के साथ जो भी हमें टमाटर प्याज जो उसमें ग्रेवी डलेगी उसकी तैयारी कर लेते हैं एक तरफ। तो ये हमने प्याज छीलनी स्टार्ट कर दी और एक तरफ टमाटर कर दिए हैं रेडी, और एक तरफ सारा मशरूम गया तेल में और ये होगा फ्राई, क्योंकि फ्राई होने के बाद ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा और टेस्टी भी लगेगा। तो जब भी मैं matar mushroom ki sabji बनाती हूँ तो उसको थोड़ा सा फ्राई ज़रूर कर लेती हूँ। ज़्यादातर मशरूम की सब्ज़ी बहुत रूटीनली नहीं बनती है, कभी-कभी बनाते हैं, बट उसको चावलों के साथ खाना ज़्यादा हम प्रेफर करते हैं क्योंकि चावल के साथ वो बहुत टेस्टी लगती है। अब मुझे उसकी बनानी है थिक ग्रेवी, तो इसी चीज़ के लिए हो रही है सारी प्रिपरेशन, जिसमें जो टमाटर है और प्याज है उसको मैं ग्राइंड कर लूँगी अच्छे से मिक्सी में, और बाकी जो लहसुन अदरक और हरी मिर्च है उसको उसमें अच्छे से कूट के उसको रेडी करेंगे। तो एक तरफ मैं कर रही हूँ टमाटर और प्याज को ग्राइंड, ये हमारा दोनों का पेस्ट हो जाएगा रेडी। क्योंकि अगर मैं पहले से एक एक चीज़ की प्रिपरेशन करनी करके रखती हूँ तो ऐसा लगता है बहुत लंबा टाइम लगता है कोई भी चीज़ बनाने में, इसलिए मैं साथ-साथ ही प्रिपरेशंस करती हूँ कि जितनी देर में तेल गरम हो रहा है उतनी देर में बाकी काम कर लिए, क्योंकि वो हैबिट ऐसी बनी हुई है। सुबह भी नाश्ता और लंच जल्दी जल्दी बनाना होता है मॉर्निंग में भी, तो इसी वजह से ये ऐसी हैबिट बन गई है कि जब तक एक काम हो रहा है तब तक बाकी के काम जल्दी जल्दी kitchen के निपटा लो। ये हमारे मशरूम हो गए हैं तल के बिल्कुल तैयार, तो इनको अलग कर लेते हैं। और जिस भी तेल में मैं जब भी मशरूम को फ्राई करती हूँ वो तेल कभी दोबारा यूज़ होने लायक नहीं रहता, क्योंकि मशरूम बहुत ज़्यादा अपना पानी उसमें छोड़ देते हैं, तो वो तेल बिल्कुल भी यूज़ के लायक नहीं होता, उसको डिस्कार्ड ही करना पड़ता है। और ये हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, अब करेंगे हम मशरूम की प्रिपरेशन।
इसमें डालेंगे सरसों का तेल। इट डिपेंड्स आप जो भी तेल खाते हैं, चाहे रिफाइंड हो या सरसों का हो, आप कोई भी डाल सकते हैं। हम सरसों का तेल ज़्यादा खाते हैं तो इसलिए सरसों का तेल मेरा ज़्यादातर सब्जियों में यूज़ होता है। एक तरफ मैंने पानी गर्म करने चढ़ाया है क्योंकि आज मुझे सब्जी बनाने के साथ साथ एक काम और करना है और वो है मक्खन निकालने। मक्खन अलग करना है क्योंकि बनाना है मुझे देसी घी, मेरे पास है बहुत सारी मलाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ़िलहाल मशरूम की सब्ज़ी, उसमें मैंने डाली है साबुत लाल मिर्च और जीरा और जो भी खड़े मसाले आपके पास हों, जैसे छोटी इलायची है, लौंग है, छोटी काली मिर्च है, वो सब आप इसमें डाल सकते हैं। तेज पत्ता है उसे डालिए क्योंकि इन मसालों की खुशबू इस सब्ज़ी में बहुत अच्छी आती है। और इसमें डाल दिया हमने प्याज, प्याज जो हमने ग्राइंड करी हुई थी, बस वो प्याज को अब इतना भूनेंगे कि जब हल्की सी ब्राउन हो जाए, क्योंकि जब हल्का सा ब्राउन कलर आ जाएगा तो उसी दौरान हम मिलाएंगे उसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च जो हमने कूट के डाली थी उसको। ये देखिए इतनी सारी मलाई मेरे पास रखी थी। अब मुझे इस मलाई से निकालना है मक्खन और उसके बाद उससे निकालेंगे घी। मक्खन निकालने की और घी निकालने की जो पूरी टेक्निक है वो मैं किसी और वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि अभी अगर इसमें शेयर करी तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो एक तरफ प्याज चलाते रहेंगे, बस जब ये हल्की ब्राउन हो गई तो इसमें हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट बनाया था उसको मिक्स कर दिया। अब ये भी इसी के साथ थोड़ा टाइम लेके ब्राउन होगा। ये देखिए कितने अच्छे से मक्खन एकदम बिल्कुल सेपरेट हो गया और इसको कर लेंगे अलग। और वैसे भी जो घर में बनाए हुए घी का स्वाद होता है ना, वो बहुत डिफरेंट होता है बाहर के घी से। घर में बनाया हुआ घी एकदम प्योर है, आपको पता है, आपने अपनी आंखों के सामने बनाया है। बच्चों को भी इतने हम बिल्कुल बिना टेंशन के खिलाते हैं। और अब ये मैं कर रही हूँ मिर्च के और गाजर के अचार की तैयारी, क्योंकि जितना मैं अचार बनाती हूँ वो हफ्ते भर में ख़त्म हो जाता है, तो मुझे फिर से वो अचार हर दस पंद्रह दिन में बनाना ही होता है। तो इस भी मैंने मिर्च की जितनी थी अच्छे से ड्राई करके और उसके जो डंठल थे उनको अलग कर लिया है। अब ये भी बिल्कुल तैयार हो गया है, जहाँ तक देख सकते हैं। बिल्कुल प्याज भी भुन के रेडी हो गई है, तेल अलग हो गया है, प्याज अलग, और अच्छे से इसमें लहसुन अदरक भी मिक्स हो चुका है। इसी के साथ मैंने डाल दी जो टमाटर की प्यूरी थी जो मिक्स हमने ग्राइंड करी थी। अब इसमें मैं मिला दूँगी मसाले जो हमारे किचन के मसाले होते हैं, जैसे धनिया, धनिया पाउडर है, हल्दी पाउडर है, नमक है, उसमें डाल सकते हैं। जो भी हमारे पास गरम मसाला है या सब्ज़ी मसाला है, लाल मिर्च पाउडर, बस यही जो हमारे चार पांच मसाले ज़्यादातर सब्ज़ी में यूज़ होते हैं, ये इसमें डल चुके हैं। उसको अच्छे से कर देंगे मिक्स और इसको तब तक हम भूनते रहेंगे मसालों को जब तक कि बिल्कुल तेल अलग और सब्ज़ी अलग बिल्कुल ऐसे जो दिखने लग जाए, तब तक उसको ढक के हम उसको अच्छे से फ्राई करते रहेंगे। ये देखिए कितना अच्छे से मक्खन पूरा निकला है और इसी में से मैं घी अलग करूँगी बाद में। तो इतनी देर में मैं प्रिपरेशन कर लेती हूँ गाजर के अचार की। तो मेरे काम ऐसे ही होते हैं जहाँ जितनी देर में एक सब्ज़ी बन के तैयार होती है उतनी देर में मेरे और भी काम बन के रेडी हो जाते हैं। गाजर के अचार के लिए जो बीच का पार्ट होता है मैं उसको अलग कर लेती हूँ, बिल्कुल वो नहीं डालती हूँ। साइड साइड का जो रेड वाला पार्ट होता है उसको अचार में यूज़ करती हूँ। ये मेरा बेटा पीछे से झांक रहा था कि मम्मी कर क्या रही है कैमरे। तो गाजर हमने इस तरह से काट के दो पीसेस में कर ली है। अब इस गाजर में सिर्फ एक ही काम करना है, उसमें नमक लगा के थोड़ा सा और उसको मुझे ओवरनाइट के लिए रख देना है। या तो ओवरनाइट के लिए रख सकते हैं या अगर दिन में कर रहे हैं तो उसको धूप में डाल सकते हैं। बस मेन मोटिव होता है कि गाजर मैक्सिमम अपना जो पानी है वो छोड़ दे। इस तरह की मैंने छन्नी में ऐसे रख दूँगी ओवरनाइट के लिए और नीचे एक कटोरा ताकि जितना भी पानी हो वो नीचे कलेक्ट हो जाए। तो ये देखिए ये हमारा मसाला भी बिल्कुल तैयार हो गया matar mushroom के लिए। जो मटर थी वो मैंने बॉईल करने रख दी थी क्योंकि मटर वो बहुत ज़्यादा पकी हुई मटर थी, सफल की मटर नहीं थी वो, एकदम वो पकी हुई मटर थी, तो इसलिए मैंने बॉईल करी पहले उसे अलग। जब वो बिल्कुल बॉईल होके रेडी हो गई तब मैंने उसे सब्जी में डाला था। और ये सब्ज़ी भी हमारी अब बन के हो गई है तैयार। तो जितनी भी आप ग्रेवी खाते हैं, कितना भी उसको पतला रखते हैं सब्ज़ी को, उतना ही उसमें डालिए। ये देखिए हमारी बिल्कुल अब सब्ज़ी तैयार है। इसमें मैं अब पानी ऐड करूँगी, उतना पानी जितना मुझे ग्रेवी में चाहिए बस। बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी है, ये थोड़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है।
बस पानी डाल के और इसको पाँच सात मिनट के लिए ढक के पकने देंगे और अब हमारी हो जाएगी सब्ज़ी बिल्कुल खाने के लिए तैयार। आप चाहे चावलों के साथ खाएं या रोटी के साथ खाएं। लीजिए हमारी सब्ज़ी हो गई है तैयार। इसमें डाला धनिया और ये है एकदम रेडी स्वादिष्ट सी सब्ज़ी। वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe. Good bye.